हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। साथ ही आप हमारा स्पेशल प्रोग्राम जो है Instagram पे भी देख रहे हैं। हम आज बात करेंगे 80 के दशक की एक बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेस की, जिनकी खूबसूरती के बहुत सारे दीवाने हुए और आज भी उनकी खूबसूरती की चर्चा होती है। Bollywood की जो बेहद हसीन एक्ट्रेसेस हैं उनमें उनकी हमेशा गिनती रही है, होती रही है। 16 साल की उम्र में ही, हम बात कर रहे हैं poonam dhillon की, उन्होंने 16 साल की उम्र में ही ब्यूटी पेजेंट जीत लिया था और उनकी खूबसूरती की चर्चा जब होने लगी तो यश चोपड़ा ने उनको फिल्म के लिए अप्रोच किया था। poonam dhillon जो है जो है जहाँ भी जाती थी लोग उनको कहते थे कि आप बहुत खूबसूरत दिखती हैं, आपको तो फिल्मों में काम करना चाहिए। तो यही सोचकर उन्होंने ब्यूटी कॉन्टेस्ट में हिस्सा लिया था। उसके बाद जो है उनके उनको फिल्मों के भी ऑफर आए और आया ऑफर भी आया तो किसका, यश चोपड़ा का। तो उस समय जो है पूनम ट्वेल्थ में थी और वो अपने एग्ज़ाम देना चाहती थी, तो उन्होंने उनसे यही कहा था कि आप जो है इस फिल्म की शूटिंग तब करिए जब मेरे स्कूल की छुट्टियां हों। और यश चोपड़ा ने उनकी बात मान भी ली और उन्होंने जो है पहला ब्रेक जो है फिल्म त्रिशूल में वो लॉन्च हुई थी। और इस फिल्म में मुंबई में वो जब आई तो उनके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी, तो लंबे समय तक वो यश चोपड़ा के घर में ही रही। त्रिशूल से जुड़ा एक और किस्सा है, फिल्म में जो है वो एक शशि कपूर की बहन के रोल में होती हैं और अमिताभ बच्चन भी हैं फिल्म में। वहीं सचिन के साथ उनकी पेयरिंग हुई थी और फिल्म में एक सीन था जब शशि कपूर जो है उनको जोरदार थप्पड़ मारते हैं, तो यश चोपड़ा ने poonam dhillon को बताया नहीं था कि उनको अभी जो है अगले सीन में एक थप्पड़ पड़ने वाला है। उन्होंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया था ताकि जब उनको थप्पड़ लगे तो उनके जो रिएक्शंस हैं वो एकदम ओरिजिनल लगे। इस वजह से शशि कपूर ने उनको बिना बताए जोर का थप्पड़ रसीद कर दिया और वो थप्पड़ खाने के बाद जो है वो बिल्कुल वो घबरा गई। बाद में उनको जो है समझाया गया कि फिल्म में ये सीन ज़रूरी था, इसलिए आपको बिना बताए जो है इस तरह से थप्पड़ मारा गया ताकि जो रिएक्शंस जो आए वो जो है बिल्कुल नेचुरल लगे। और पहली फिल्म से ही उनको चर्चा मिली। उसके बाद नूरी नाम की उनकी एक फिल्म आई, फिल्म बहुत चली नहीं, फिल्म के गाने बहुत हिट हुए थे। और नूरी जो फिल्म थी एक कश्मीरी खूबसूरत लड़की की कहानी थी और उसमें जो है poonam dhillon नजर आई थी। और 80 के दशक में उन्होंने जैकी श्रॉफ, अनिल कपूर समेत उस दौर के जितेंद्र, राजेश खन्ना समेत सभी एक्टर्स के साथ उन्होंने काम किया। और तेरी मेहरबानियां उनकी एक फिल्म थी जैकी श्रॉफ के साथ। करीब 80 से ज़्यादा फिल्में जो है poonam dhillon ने की और उनका नाम भी कई सारे फिल्म मेकर से जुड़ा। राजन सिप्पी के साथ उनका नाम जुड़ा था, लेकिन राजन सिप्पी जो है पहले से मैरिड थे और वो उनसे शादी करना चाहती थी, लेकिन फाइनली जो है दोनों का रिश्ता जो है नहीं चल पाया और उन्होंने ब्रेकअप कर लिया था। कई फिल्म मेकर से भी poonam dhillon का नाम जुड़ा था। वहीं बाद के दिनों में 1998 में फिल्म मेकर अशोक ठाकेरिया से जो है पूनम ढिल्लों की दोस्ती हुई और फिर दोनों ने आनन फानन में दोनों ने शादी कर ली। कहा जाता है कि राजन सिप्पी से जो ब्रेकअप का दर्द जो है भुलाने के लिए उन्होंने ये शादी जल्दबाजी में की थी और यही नतीजा हुआ कि ये शादी जो है बहुत लंबी नहीं चली थी। करीब नौ साल बाद ही उन्होंने अपने पति से डिवोर्स ले लिया। इसमें इस शादी में से उनके दो बच्चे भी हुए और शादी के कुछ दिनों बाद पूनम ढिल्लों को पता चला कि उनके पति का कहीं अफेयर चल रहा है और ऐसे में ये खबरें तक आई कि अपने पति को सही रास्ते पे लाने के लिए उन्होंने एक अफेयर का नाटक भी किया, लेकिन कहीं ना कहीं जो उनका परिवार टूट चुका था और फाइनली जो है 1997 में जो है पूनम ढिल्लों ने अपने पति से तलाक ले लिया। उसी साल 1996 में जब पति के साथ उनके रिश्तों में खटास आने लगी तो उन्होंने फिल्मों में वापसी की और उन्होंने जुदाई नाम की फिल्म में श्रीदेवी की सहेली का रोल किया था। तो पूनम ढिल्लों का फिल्मी करियर बहुत लंबा नहीं रहा, बहुत ऐसी फिल्में भी नहीं रही जिसके लिए उनको बहुत याद किया जाए, या श्रीदेवी के ज़माने में वो भी Bollywood में लॉन्च हुई थी और कुछ बहुत ऐसी फिल्में उनके खाते में नहीं थी जिसकी वजह से उनको बहुत अच्छी एक्ट्रेस कहा जाए, लेकिन खूबसूरती की वजह से वो हमेशा चर्चा में रही। बाद के दिनों में जो है पूनम ढिल्लों जो है बिग बॉस में दिखी, उन्होंने टीवी शोज भी किए, तो लगातार जो है वो एक्टिव रही, एक्टिंग की दुनिया से जुड़ी रही। 2019 में उनकी फिल्म आई थी जय मम्मी दी, वो फिल्म भी बहुत ज़्यादा नहीं चली। फिल्म में जो है वो फिल्म की जो हीरोइन होती है उसकी माँ के रोल में होती है। एक्टिंग के साथ साथ पूनम ढिल्लों ने राजनीति में भी कदम बढ़ाए हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है उनको फिल्मों के वैसे ऑफर्स नहीं मिल रहे हैं, तो ऐसे में उन्होंने राजनीति की तरफ जाना सही समझा। पूनम ढिल्लों अब 58 इयर्स की हो गई हैं, वो दो बच्चों की मां हैं। उनकी बेटी का नाम पालोमा है और आए दिन वो अपनी बेटी के साथ अपनी तस्वीरें Social Media पे शेयर करती रहती हैं। उनकी बेटी जो है खुद Instagram पे बहुत पॉपुलर हैं और खूबसूरती के मामले में पालोमा जो है अपनी मम्मी को टक्कर देती हैं और कहा जा रहा है कि वो भी बहुत जल्द Bollywood फिल्मों में काम कर सकती हैं। आजकल वो एक्टिंग और डांसेस की क्लासेस कर रही हैं और अपनी मम्मी की राह पर चलते हुए वो भी Bollywood फिल्मों में काम करेंगी। तो पूनम ढिल्लों की कहानी हम आपको बता रहे थे, एक ऐसी एक्ट्रेस जो कि ब्यूटी पेजेंट से जुड़ी थी, बहुत सारी फिल्मों में उन्होंने काम किया, उनकी शादी बहुत ज़्यादा सफल नहीं रही, शादी के मामले में कह सकते हो अनलकी रही। पूनम ढिल्लों ने पति से डिवोर्स के बाद अपने दोनों बच्चों की जिम्मेदारी खुद उठाई, उनका पालन पोषण किया और अब जो है वो राजनीति की तरफ रुख कर चुकी हैं।